exercise 3.6 question no.7 square root 431.5 multiply by 1.2 whole square divided by root 3rd root of 36.98 यह हमारा question है square root of किसे solve करना है तो सबसे पहले हम इस पूरे question को suppose करना है let x is equal to root 431.5 multiply by 1.2 whole square 3rd root of 36.98 अभी जितनी भी radical sign के powers है इनको आप सबसे पहले convert कर दीजे square root का मतलब क्या होता है 431.5 power 1 upon 2 multiply by 1.2 इसकी power 2 ऐसी रहेगी इस radical sign को भी आप convert कर दीजे power में it becomes 1 upon 3 next step taking log on both sides of x is equals to log 431.5 power 1 upon 2 multiply by 1.2 whole square upon 36.98 power 1 upon 3 अब जैसे कि according to rules आपको पता है कि multiply convert हो जाता है plus में divide convert हो जाता है minus में और जितनी भी powers है यह बन जाते हैं coefficients according to 3 rules जो हम बढ़ चुके हैं उसके according हम इसको convert कर देते हैं log 1 upon 2 इसको coefficient हो जाएगा half 431.5 plus 2 log 1.2 minus 1 upon 3 log 36.98 यहां पर 0.3 numbers के बाद है तो according to rule इसका characteristics के हो जाएगा एक कम 2 43 का 1 और mean difference 5 आप देखेंगे log table से 1 point it's 1 1 point के मतलब के हो जाएगा 1 minus 1 0 यह 12 का 0 देखेंगे हम 1 upon 3 36.98 का मतलब के हो 2 के बाद point है it's chapter 6 1 हमें देखना है 43 का 1 और mean difference 5 43 का यह 0 है यह 1 43 का 1 6 3 4 5 इसी की लाइन में जाएगे mean difference 5 1 2 3 4 5 इन दोनों का ब्लस कर देंगे 6 3 4 5 प्लस 5 6 3 5 0 6 3 5 5 0 1.2 means 12 का 0 12 का 0 that is 0 7 9 2 अब है 36.9 है 36 36 का में देखना है 9 5 6 7 0 और यहां पर है इसका 8 10 5 6 7 0 प्लस 10 5 6 8 0 इसको उन 2 से डिवाइड कर देंगे और इसको उन 2 से मल्लिप्लाइ कर देंगे इसको 1.568 को डिवाइड बाइ 3 करके अंसर से लिख देते हैं 2.6350 डिवाइड बाइ 2 इसको तो 1.3175 अगर हम इसको 2 को इससे मल्लिप्लाइ करें we will get 0.1584 1.5680 को अगर डिवाइड बाइ 3 करें तो हमारा का सांसर आता है 0.5226 इन दोनों को प्लस कर लीजे मारा पासांसर आ जगा 1.4759 minus 0.5226 इस इकोल स्थो दोनों का दिफ्रेंस 0.9355 इस अब लॉग एक्स अब इस क्योंकि हमने लॉग लिया था तो अब हमें एंटी लॉग लेना होगा तो अब लॉग तो कर दो टा Tob डो औो रॉग न टो इस अब कीणी लॉग पासांसर आतली के लॉग भासांसर प्लॉप और एंटिलोग कर जाए गाया एकस इकल स्टू अब हमें एंटिलोग देखना है पॉइंट नाइन फाइफ का थी थी में और जीरो के अकॉर्डिंग हमने इसका डेसिमन पॉइंट लगाना है चले हम एंटिलोग टेविल पे आ जाते है जीरो पॉइंट नाइन प्लस 68980 इसका इंटिलोग रहा है 8980 अब क्यूंके यह क्रेक्टर स्ट जीरो है तो हमारे पास एक नंबर जादा के बाद पॉइंट लगेगा एकस इकल स्टू 8.980 जाची है जाची है लगेगा जाची है और जादा के जाचाब ने बाद के क्रभसे दीयुचे है जाची है अबदकी क्या आदिलोग जाची है अंबर टी है?